केरल की Wayanad लोकसभा सीट से Rahul Gandhi के इस्तीफे के बाद Priyanka gandhi वहां से चुनाव लड़ेंगी। कांग्रेस की इस घोषणा के बाद सियासी संग्राम छिड़ गया है। इंडिया गठबंधन के साथ ही लेफ्ट का कहना है कि Rahul Gandhi ने Wayanad की जनता के पास के साथ अन्याय किया है, तो bjp इसे परिवारवाद की प्रकाष्ठा बता रही है। वहीं आचार्य प्रमोद कृष्णम कह रहे हैं कि कांग्रेस को हिंदू वोटर्स पर अब भरोसा नहीं है, इसलिए Priyanka gandhi वाड्रा को Wayanad भेजा जा रहा है। तो आज इसी मुद्दे पर होगी जोरदार पॉलिटिकल Takkar. गांधी परिवार उत्तर-दक्षिण में करेगा क्या बेड़ा पार?
Wayanad से खाली सीट पे Priyanka जी लड़ना चाहिए कि हमारी बात को उन्होंने रखी है।
इस एक ऐलान से चुनावी राजनीति में Priyanka की एंट्री तय हो गई।
Priyanka Wayanad से चुनाव लड़ेगी, मगर मैं भी पीरियोडिकली Wayanad जाऊंगा। You have now two members of parliament, one is my sister and one is me.
उधर Priyanka वाड्रा के पति रॉबर्ट वाड्रा की सियासी तमन्ना भी हिलोरे मारने लगी।
Priyanka के संसद में भाग लेने पर, अ, उनको सांसद के रूप पर देखने पर उसके बाद मैं, अ, शामिल हो सकता हूं।
लेकिन समस्या यह है कि Wayanad seat छोड़ने पर लेफ्ट भी कांग्रेस को कोस रही है।
To keep that pol- political morality, Rahul Gandhi should have informed the, uh, Wayanad constituency, uh, voters, because they have, uh, uh, given him a, a huge majority, and, uh, he did not, uh, inform this. That's an injustice to the voters of Wayanad.
Congress ने Priyanka gandhi जी को Wayanad से लड़वा करके एक बात प्रूव कर दी है, सिद्ध कर दी है कि कांग्रेस को हिंदुओं पर भरोसा नहीं है।
अब जरा चुनावी राजनीति में Priyanka के डेब्यू पर सियासी उबाल भी देख लीजिए।
कांग्रेस कोई पार्टी नहीं, एक पारिवारिक कंपनी है, ये तो आज सिद्ध हो गया।
सदन में Rahul Gandhi को नहीं कंट्रोल कर पा रही थी भाजपा, उसमें अब Priyanka जी होंगी, क्या होगा हाल भारतीय जनता पार्टी का?
लेकिन अगर जीत गई गलती से तो लोकसभा बड़ा इंटरेस्टिंग होगा और लोकसभा में भाई बहन के बीच में कंपटीशन होगा, स्पर्धा होगी कि ज्यादा नकारा कौन है।
तो आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। उत्तर से दक्षिण परिवार का डबल इंजन।
तो उत्तर से दक्षिण तक परिवार का डबल इंजन, लेकिन सियासी पिच पर राहुल Priyanka की जोड़ी का विश्लेषण। अगर Priyanka जीती तो पहली बार संसद में गांधी परिवार के तीन मेंबर एक साथ बैठेंगे।
soniagandhi Rajya Sabha में और राहुल और Priyanka लोकसभा में मोर्चा संभालेंगे। कांग्रेस का कहना है कि उत्तर में राहुल और दक्षिण में Priyanka नरेंद्र मोदी की सरकार की नींव हिला देंगे। वोट बैंक का आरोप क्यों है? Wayanad सीट पर 40% मुस्लिम और 20% ईसाई वोटर हैं। आचार्य प्रमोद कृष्णम ने इसी और इशारा किया। आचार्य प्रमोद कृष्णम Priyanka gandhi के पूर्व एडवाइजर हैं, Congress Party के वरिष्ठ नेताओं में शामिल रहे हैं और मौजूदा में कल की पीठाधीश्वर है। अभी उन्होंने किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन नहीं किया है। कांग्रेस के हिंदू विरोध के चलते उन्होंने पार्टी छोड़ी थी। Wayanad सीट ही क्यों? 2008 में परिसीमन के बाद अस्तित्व में आई Wayanad लोकसभा सीट। परिसीमन के बाद हिंदू वोटर की संख्या घटी और मुस्लिम वोटर बढ़े। परिसीमन के बाद लगातार 4 बार कांग्रेस यहां से जीत चुकी है। मुस्लिम लीग जो पार्टी है वो भी कांग्रेस का समर्थन करती है, इसीलिए लेफ्ट हार जाती है। यानी मुस्लिम का वोट वहां डिवाइड नहीं होता, वो कांग्रेस के पक्ष में जाता है। ये एक बड़ी एडवांटेज है। क्या है सियासी संदेश? उत्तर प्रदेश में 10 साल बाद लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का वोट शेयर 10% के करीब पहुंचा है। यह महत्वपूर्ण नंबर है। यूपी में पैर जमाकर कांग्रेस दिल्ली की राह आसान करना चाहती है और उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी को भी दिखाना चाहती है कि अब हम हमारी हैसियत है, इसलिए हमें हल्के में विधानसभा चुनावों में ना ले, क्योंकि राहुल खुद raebareli से हैं और एक बड़ी जीत दर्ज करी है rahul gandhi ने। लेकिन बड़ा सवाल क्या है, कांग्रेस पर परिवारवाद के टैग को Priyanka की एंट्री ने और मजबूत कर दिया है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि यह परिवारवाद की तो प्रकाष्ठा हो गई है। मेरे साथ आज चर्चा करने के लिए कई खास मेहमान जुड़े हैं। मेरे साथ विवेक श्रीवास्तव है, नेता लेफ्ट पार्टी के, डॉक्टर अनुराग भदौरिया है, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, शहजाद पूनावाला जी हैं मेरे साथ, भारतीय जनता पार्टी के नेता और प्रवक्ता। तो शहजाद पूनावाला जी, ये डबल इंजन कैसा दिखाई दे रहा है आपको?
मुझे तो लगता है डबल इंजन नहीं, अब तो एक और इंजन आने को बेकरार है। ये तीन इंजन तो ऑलरेडी संसद में पहुंचाने की ये लोग जो कोशिश कर रहे हैं, चौथा इंजन ने तो बयान भी दे दिया, चौथा इंजन robertvadra वाला। अच्छा, आज चाहे वो किसी को भी भेजे, ये उनका आंतरिक मामला है, पर तीन या चार निष्कर्ष बहुत साफ है। पहला निष्कर्ष ये है कि raebareli में जो राजनीतिक विरासत है परिवार की, वो पुत्री के नाम कभी नहीं हो सकती, पुत्र के नाम पर ही हो सकती है। दूसरा, जहां अमेठी raebareli वर्षों तक पा-, Priyanka वाड्रा काम करती रही, भाई ने बहन को वहां से हटा दिया और बोला तुम जाओ लेफ्ट पार्टीज के से निपटो केरला में। अब लेफ्ट पार्टीज को पूछा तक नहीं, आईयूएमएल को पूछ लिया पर लेफ्ट पार्टीज को किसी ने नहीं पूछा। और आपने सुना होगा कि raebareli के, अ, robertvadra का जो बयान आया, robertvadra ने कहा कि मैंने इस बार साफ-साफ कह दिया था कि आज केवल प्रचार नहीं करेगी Priyanka वाड्रा, संसद भी जाएगी। मतलब कि टीम राहुल और टीम Priyanka के बीच में किस प्रकार से तलवारें खींची हुई है अपने आप को स्थापित करने की, वो भी साफ नजर आ रहा है। और ये Priyanka वाड्रा को लाने से ये जो फैमिली कंपनी है वो एक बार फिर से स्थापित हो चुकी है कि Congress Party देखिए, उन्होंने कहा था कि मैं Wayanad को,
आप कह रहे हैं तीन इंजन तो ऑलरेडी हैं, चौथा इंजन मतलब चौथा इंजन robertvadra आना चाहते हैं।
Rahul Gandhi ने कहा था Wayanad, Rahul Gandhi ने कहा था Wayanad is my family, actually उल्टा निकला, my family only in Wayanad, my family only in Raebareli, my family only in Amethi. और मैं तो सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं कि लेफ्ट के नेता मुझे दिखाई दे रहे हैं, शायद विवेक श्रीवास्तव है, उनसे पूछे, उनसे पूछा तक नहीं, आईयूएमएल को पूछ लिया, उनसे नहीं पूछा।
वे, वे विवेक विवेक एनी राजा का बयान है, सियासी नैतिकता रखते हुए Rahul Gandhi को Wayanad के वोटर्स को पहले ही बता देना चाहिए था, क्योंकि इसे जनता ने उन्हें बड़ी जीत दिलाई थी। ये Wayanad की जनता के साथ अन्याय है, ये आपकी नेत्री कह रही है। अन्याय कर रहे हैं Rahul Gandhi?
जी, एनी राजा ने हमारी नहीं, अब देखिए एनी राजा हमारी सीनियर नेता है, National Federation of Indian Women जो हमारा महिला मोर्चा है, one of the oldest women organisations in this country, उसकी वो जनरल सेक्रेटरी भी हैं और बहुत वरिष्ठ हैं। और हमने बड़े सीरियस होकर के रा, Rahul Gandhi के खिलाफ भी Wayanad में एक पॉल कैंपेन किया था और अपनी सीनियर मोस्ट नेता को उतारा भी था, क्योंकि केरला को हम सीरियसली लेते हैं, वहाँ पे ट्रेडिशनली कांग्रेस और लेफ्ट आपस में लड़ते आए हैं। लेकिन शहजाद पूनावाला को खुश होने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इंडिया गठबंधन इंटैक्ट रहेगा और इनकी नींद उड़ाता रहेगा। ये चाहे उसको तीन इंजन बोलें, चार इंजन बोलें, जो मर्जी बोलें, लेकिन Wayanad के अंदर और केरला के अंदर अगले साल असेंबली के elections भी हैं, कांग्रेस और लेफ्ट आपस में हम कंटेस्ट करेंगे और उसके बाद रिजल्ट आपके सामने रहेगा, जो भी होगा।
नहीं, मैं
That is our stand.
नहीं, इन्होंने
समझ नहीं पा रहा आप कहना क्या चाह
और ये आज का
कहा, इन्होंने
रहे हैं।
स्टैंड नहीं है, ये आज का स्टैंड नहीं है
कहा कि इंडी गठबंधन सलामत रहेगा। मान्यवर, पंजाब में जो टूट गया था, दिल्ली में फिर से टूट गया वो आप और कांग्रेस का, बंगाल में टूट गया, आपने केरला में तो पहले ही बनाया नहीं।
जी। किसने कहा टूट गया?
सुन लीजिए पूरी बात, और मैं आपसे सिर्फ इतना पूछना चाहूँ, देखिए दो चीजें हैं, दो चीजें हैं।
नहीं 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 नहीं, आप जी जी जी
आप तो कह रहे हैं ना ये पारिवारिक कंपनी कैसे चलती है, वैसे तो Congress Party कहती है सारे निर्णय अध्यक्ष जी करते हैं।
जी,
अब बताइए कि कोई भी टिकट कांग्रेस में बढ़ता है वो सीईसी और सीडब्ल्यूसी तय करती है। क्या सीईसी सीडब्ल्यूसी बैठी? केवल पांच लोग बैठे, उसमें से तीन लोग एक परिवार के सदस्य थे जो खड़गे जी के घर पे बैठे थे।
देखिए नहीं नहीं, अरे सुन तो लीजिए सर, सुन लीजिए अब आप।
खड़गे जी, के, केसी वेणुगोपाल, सोनिया जी, राहुल जी, Priyanka जी। मतलब ये निर्णय भी पारिवारिक निर्णय था और इसी से स्पष्ट होता है कि Wayanad is my family नहीं, my family will be in Wayanad.
hmm
और आखिरी बात देखिए, अनुराग जी भी दिखी गए, अनुराग जी को भी पता है कि यूपी में जो गलती से सीटें इनके बदौलत आ चुकी है वो अब बायपोल में जीतने की स्थिति में नहीं है, इसीलिए Wayanad की Seat छोड़ी है।
जी जी जी, नहीं नहीं नहीं, फैमिली फैमिली ज़्यादा मत करिए। फैमिली में आप बोलेंगे तो फैमिली में जेपी नड्डा भी हैं, फैमिली में अनुराग ठाकुर भी हैं, फैमिली में तो मैं पचास की लिस्ट निकाल दूंगा।
बीच में आप क्यों बोल रहे हैं भाई साहब? बात आने दीजिए, बात आने दीजिए, बात आने दीजिए।
और जहां तक सीट डिस्ट्रीब्यूशन की बात है,
विवेक जी आप बीच में क्यों इंटरप्ट करते हैं?
एक विवेक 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 विवेक, आपकी नेत्री राहुल के खिलाफ बोल रही है, जो आपकी बड़ी नेता हैं, लेकिन आप कह रहे हैं इंडिया अलायंस, अब मुंह तो खुला हुआ है
जहां तक सीट डिस्ट्रीब्यूशन की बात है, यूपी में सीटें कैसे बटी हैं और कैसी बेची हैं आपने, वो मेरा मुंह मत खुलवाइए आप जी।
देखिए आखिरी बात मैं अपनी पूरी कर दूं।
कई नेताओं का। ओके, वो कह रहे हैं मुंह मत खुलवाओ मेरा।
दरअसल, हाँ, दरअसल क्या हुआ है, दरअसल क्या हुआ है
देखिए, एक तो इनका एनालिसिस
एक
विवेक
बिल्कुल गलत है अमीश।
विवेक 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 विवेक
जी, ऐसे नहीं हो की डिबेट बॉस
भाजपा के प्रवक्ता का पॉलिटिकल एनालिसिस।
विवेक विवेक, अपनी टर्न पे बोलिए ना आप।
जी जी।
अपनी टर्न में बोलिए प्लीज। एक
ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, प्रधानमंत्री इसमें दशमेध घाट पे है, वाराणसी में। तीसरी बार लगातार प्रधानमंत्री के बाद वहां के मतदाताओं का शुक्रिया अदा करने गए हैं काशी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
देखिए, जब से ये खटाखट खटाखट वादा दिया था और बुरखे और बिना बुरखे की महिलाएं पहुंचने लगी उत्तर प्रदेश के कांग्रेस दफ्तर में, तो उसके बाद ये समझ गए कि समाजवादी पार्टी के दम पर कुछ सीटें आ चुकी है, परंतु वो फिर से जीतने की हैसियत नहीं है, इसीलिए raebareli में बाईपोल नहीं करवा सकते। अन्यथा मैं चुनौती देता हूं, raebareli में करवाइए ना, rahul gandhi को बोलिए raebareli छोड़े और वहां पर चुनाव होने दीजिए।
देखिए, आपका पॉलिटिकल एनालिसिस बिल्कुल इलॉजिकल है,
पर ये तो उनका प्रोरोगेटिव है कि कौन सा क्या छोड़े और क्या
नहीं, उनका
फैक्चुअली इनकरेक्ट
ना छोड़े।
प्रेरोगेटिव है, पर यह
है।
डॉक्टर अनुराग भदौरिया, एक सेकंड, डॉक्टर
स्पष्ट होता है कि उत्तर प्रदेश में उनको पता है उनकी स्थिति क्या है।
ओके, डॉक्टर अनुराग भदौरिया, प्रधानमंत्री आज काशी विश्वनाथ में है, काशी में है और बनारस में है और शुक्रिया अदा कर रहे हैं वोटर्स का।
अमीश, मैं काउंटर करना चाहता था इसको।
और दूसरी तरफ लेफ्ट कह रहा है कि राहुल ने अन्याय कर दिया है Wayanad की जनता के साथ और Priyanka gandhi की एंट्री हो गई है देश की राजनीति में, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में।
देखिए, मैं दोनों बातों का जवाब दूंगा। पहले मैं आदरणीय प्रधानमंत्री से आग्रह करूंगा कि आप बनारस में हैं, बनारस की गंगा में जिस तरह का पानी आ रहा है, पानी का स्तर एकदम कम होता चला जा रहा है और ऑक्सीजन खत्म हो रही है, जिससे जीव जंतु मरने की आशंका हो पैदा हो रही है, क्योंकि बनारस से कानपुर के बीच में तीन मिलीग्राम पर लीटर ऑक्सीजन रहती है पानी में, तभी वो पानी पाँच से छः मिलीग्राम लीटर रहता है, एक लीटर में होता है पाँच मिलीग्राम या छः मिलीग्राम ऑक्सीजन, तभी समझो उनकी जीव जंतु सुरक्षित रहेंगे। अब तीन पे आ गया है, तो मेरा उनसे आग्रह है कि इस पे ज़्यादा बात करें, वरना बड़ा मुसीबत हो सकती है, क्योंकि पानी का जो, जो, जो जल प्रभाव एकदम गंगा माँ का कम हो गया है।
बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, वैलिड पॉइंट भी है।
तो मैं कहूँगा, उनसे आग्रह करूँगा, आग्रह, आग्रह करूँगा कि हमारे जो हमारे जल में रहने वाले जीव जंतु, उनकी जीवन हमारे लिए बहुत प्रिय है, उनकी सुरक्षा के लिए कुछ कदम उठाएं तो ज़्यादा अच्छा है। दूसरी बात, जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल देखिए बड़ा अजीब सा है। मुझे तो भारतीय जनता पार्टी का कोई प्रवक्ता इतना निष्ठुर, निर्दयी और इतना कठोर हो सकता है? जिस देश के अंदर में ट्रेन हादसा हो जाए, लोगों की मौतें हो जाएं, दस से ज़्यादा लोगों की मौतें हो जाएं, पचास से ज़्यादा लोग घायल हो जाएं, और हम इस बात पे चिंता कर रहे हैं कि कौन कहां से लड़ेगा, किस, अरे आपको चिंता करने की क्या जरूरत है? वो, वो, वो Congress Party डिसाइड कर लेगी किसको कहां से लड़ना है, जनता को जिताना है या हराना है, वो जनता का काम है। लेकिन जनता ने आपको अभी सत्ता पे बैठा है ना, दो सौ चालीस सीटें दी है ना, आप बैसाखी के माध्यम से सरकार चला रहे हैं ना, तो आपकी आपकी जिम्मेदारी तो आप तो कहते हो कि मेरा परिवार है, देश मेरा परिवार है, और परिवार के लोगों की मौतें हुई उस पर चर्चा नहीं कर रहे, लेकिन आप यहाँ पे कांग्रेस के परिवार की चिंता कर रहे हैं। कमाल की बात कर रहे हैं आप, देश मेरा परिवार है, उन पे लोगों की मौतें हुई, एक शब्द नहीं बोला। आप डिबेट शुरू होने के पहले आप बात कीजिए ना, आप पार्टियों की चिंता क्यों करते हो? आप चिंता कांग्रेस की कर रहे हो, समाजवादी की कर रहे हो, टीएमसी की कर रहे हो, सीपीआई की कर रहे हो, ठीक
जी जी जी
जवाब
है, आपके परिवार के लोगों की मौतें हुई हैं, उनके बारे में कब चिंता होगी जरा बता दीजिए। इसके मतलब आप राजनीति करते हो देश की जनता के साथ, सिर्फ राजनीति करते हो, इसलिए प्रभु राम ने भी आपका साथ छोड़ा अयोध्या में, आपको इसलिए हराया है, प्रभु राम ने भी हराया है, क्योंकि प्रभु राम भी जानते हैं कि आप सिर्फ राजनीति करते हो।
राजनीति करते हैं, शहजाद जवाब देंगे। तहसीन पूनावाला भी है और Priyanka गांधी वाड्रा क्योंकि उनकी रिलेटिव भी लगती हैं तो मुझे उनके पास जाना भी पड़ेगा। ओके शहजाद, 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 शहजाद,
देखिए, अच्छी बात है कि जल में जो जीव जंतु है उनके बारे में बोला। कर्नाटका में जो जीव जंतु के लिए तीन रुपए डीजल और पेट्रोल के किसान को कमर तोड़ महंगाई दे दी, वहां पर मिडिल क्लास को, कॉमन मैन को कमर तोड़ महंगाई दे दी, उन जीव जंतुओं के लिए एक भी बात नहीं बोली।
अरे तो आप बोलिए ना, आप केंद्र से कम करवा
अब बताइए
बीच
दीजिए ना।
अनुराग जी बीच में नहीं, अनुराग जी
में नहीं, बीच में नहीं, बीच में नहीं, बीच में नहीं,
अरे नहीं, अरे नहीं, जीएसटी, मैं, मैं, मैं बात कर रहा हूं ना, मैं
बीच में नहीं, ये वही अनुराग भदौरिया
ये फेयर का
कहता हूं आप तो कह रहे थे डीजल पेट्रोल जब साठ रुपए था तब आप हल्ला मचा रहे थे,
है। मैं आग्रह करूंगा न्यूज 18 इस प्रकार से पहले विवेक ने मुझे,
नहीं, नहीं, ये
तो आप उत्तर प्रदेश में
पहले विवेक ने इंटरप्ट किया,
हैकल करने का
बीस रुपए पर लीटर
अब मुझे इंटरप्ट
कंपटीशन नहीं है।
कर दीजिए ना।
जो जो
कर रहे हैं।
अरे उत्तर प्रदेश में तो आपकी सरकार है, मध्य प्रदेश में।
जिसका नाम मैं लूं उसका ऑडियो खोले। अभी अभी शहजाद पूनावाला को अनइंटरप्टेड 50 सेकंड मिले, मेरा निवेदन है पीसीआर।
जो अनुराग भदौरिया हर टीवी डिबेट में, अमीश के शो में नींबू, कभी मिर्ची, कभी टमाटर, कभी जिंजर ये लेकर आकर बैठकर महंगाई के ऊपर उपदेश देते थे, आज कर्नाटका ने पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा दिए, अनुराग भदौरिया बोलने को तैयार नहीं। जल में जीव जंतुओं के लिए चिंता है, पर उन जीव जंतुओं क्या कहा, क्या जो महिलाएं बुरखा लगाकर एक एक लाख रुपए अनुराग की पार्टी से भी और Congress Party से मांग रही है, उनके वादे कब पूरे किए जाएंगे उस पर जवाब नहीं। मैंने अपनी पार्टी की चिंता नहीं, मैंने केरला के Wayanad की जनता की चिंता प्रकट की कि जैसे प्रधानमंत्री ने जब वाराणसी और वडोदरा चुना तो उन्होंने वडोदरा की जनता को पूरा बताया। पंद्रह मार्च को वडोदरा का अनाउंसमेंट हुआ, वाराणसी का उन्नीस मार्च को।
पर पवन खेड़ा ने तो कहा नहीं बताया, ट्वीट करा उन्होंने।
हाँ, मैं आपको तथ्य बताता हूं, झूठ है वो। पंद्रह मार्च को वडोदरा का अनाउंसमेंट हुआ, पंद्रह मार्च, उन्नीस मार्च 2014 को वाराणसी का अनाउंसमेंट हुआ और चुनाव की तिथि जी वडोदरा में तीस अप्रैल, मतलब कि प्रधानमंत्री ने पूरा बताया।
यस you are right, yes
अब मैं पूछना चाहता हूं कि Wayanad की जनता को बताया क्यों नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल, इसमें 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 इस ओके तहसीन पूनावाला, ये फेक न्यूज क्यों स्प्रेड करने का प्रयास हो रहा है कि देखिए चौदह, जब 2014 में प्रधानमंत्री मोदी दो सीटों पर चुनाव लड़े थे तब उन्होंने भी नहीं बताया था, हम खुद कवर कर रहे थे। मैं एक चैनल का संपादक था, एडिटर था, मुझे खुद भली बात याद है कि वाराणसी की भी अनाउंसमेंट पहले हुई थी और जो तो गुजरात से जिस सीट पर चुनाव लड़ रहे थे उसकी भी अनाउंसमेंट पहले हुई थी। क्या आपको लगता नहीं है ये नैरेटिव बिल्डिंग कर, मतलब दो पैरेलल्स को ड्रॉ करने का प्रयास है? और अभी शहजाद पूनावाला आपके भाई साहब वो कह रहे थे कि डबल इंजन क्या है, ये तो चौथे इंजन की भी तैयारी हो रही है, रॉबर्ट वाड्रा भी आना चाहते हैं पॉलिटिक्स के अंदर, क्या करिएगा? तो all in family.
Thank you Amish ji आपके शो में, thank you Amish जी आपके शो में शिरकत करने का मौका मिला। अ, दो या तीन चीज़। सबसे पहले तो मैं श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ उन दस लोगों को, उन दस भारतीयों को जिनकी जो, जो जिन लोगों की मृत्यु हुई है ट्रेन दुर्घटना में, और 2014 से लगातार 10 ट्रेन दुर्घटना हर महीने होती है। तो इस पर अगर जो हमारे रेल मंत्री है मौजूदा रेल मंत्री पीआर करना बंद करे, स्कूटर पे घूमना, मोटरसाइकिल पर घूमना और सेफ्टी पर ध्यान रखे, वो ज़्यादा ज़रूरी है। और भाजपा इस पर बात करे। खैर, उनको प्रियंका जी पे बात करना है, उनका अधिकार है, रेल दुर्घटना पे नहीं, वो ठीक है। मैंने आपको, मैं आपको वाराणसी से मिला था, हम फ्लाइट में इकट्ठा है अमीश जी, और उस दिन भी मैंने आपको ये बात एयरपोर्ट पे बताई थी कि Rahul Gandhi जी raebareli रखेगी, प्रियंका जी Wayanad से लड़ेगी। ये बात जानती थी, सबके पास था, इसे भाजपा के टीवी पे कह रही है, पहली बात। दूसरी बात, प्रियंका जी लड़ रही है, हम सबकी इच्छा है कि वो पार्लियामेंट में जाए और देश की आवाज़, कांग्रेस की आवाज़ को बुलंद करे और विपक्ष के रूप में उतरे। तीसरी बात, अगर रॉबर्ट जी जाना चाहते हैं उसमें गलत क्या है, जाए वो भी। इनको क्या इनके इनके पेट में क्यों डुक रहा है भाजपा के? भाजपा अपनी चिंता करे ना, मोहन भागवत जी ने क्या समझाया उस बात को समझे, इंद्रेश कुमार जी ने क्या समझा उस बात को समझे, इनका आरएसएस का नहीं बन रहा और दूसरों को कह रहे क्या करना है, इनसे हमें कोई उपदेश नहीं लेना। मैं आपके शो पे छाती ठोक कर, आंख में आंख मिलाकर, ताल ठोक कर कह रहा हूं अमीश जी, read my lips, Priyanka ji जा रही है पार्लियामेंट में, भाजपा को जो करना है करे, वहां जाते प्रियंका जी अच्छे स्पीचेस देगी, माननीय प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को कॉर्नर करेगी। ये इनकी, ये डरे हुए इसलिए ये भौकलाए हुए, इनसे हमें कोई डर नहीं है, इनको जो करना है करे, रेल दुर्घटना की, की, की चिंता करे।
जी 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 जी। ओके, डरे हुए हैं आप, आप खौफ में हैं,
देखिए, पहले तो मैं फिर से रीइटरेट कर रहा हूं, मैंने कोई सवाल नहीं उठाया। सवाल उठाने वाले लेफ्ट पार्टी की एनी राजा है जिसने कहा था Rahul Gandhi पलायन कर जाएंगे और Rahul Gandhi ने पलायन किया। और जहां तक देखिए, बड़ी गंभीर स्थिति है, आपने आज हमें डिबेट रेलवे पे नहीं करने बुलाया था, आपने जो विषय रखा उस पर मैं ईमानदारी से बात रख रहा हूं, परंतु हर नहीं नहीं डरी हुई नहीं, मैं उससे पहले एक वाक्य देना चाहता हूं क्योंकि ये प्रोपेगेंडा जो फैलाया जाता है, तहसीन पूनावाला बोला कि हर महीने दस एक्सीडेंट हो रहे हैं इस देश में।
डरी हुई है bjp.
एक हज़ार सात सौ ग्यारह एक्सीडेंट हुए थे दो हज़ार चार से चौदह के बीच में, प्रतिवर्ष एक सौ सत्तर एक्सीडेंट होते थे, आज उसमें साठ से सत्तर फीसद की गिरावट है। रेलवे बजट में सेफ्टी के लिए आठ करोड़, आठ लाख करोड़ खर्च हो रहा है, जहां पे एक लाख करोड़ खर्च होता था। परंतु तहसीन पूनावाला प्रोपेगेंडा फैलाना है तो फैलाते रहिए। परंतु मैं पूछना चाहता हूं, तहसीन पूनावाला, जब मल्लिकार्जुन खड़गे एक साल में दस एक्सीडेंट उनके हुए और रेलवे में सौ से अधिक लोग मारे गए, कितनी बार आपने श्रद्धांजलि अर्पित की? जरा अपना ट्विटर टाइमलाइन खोल के बता देना। आज वो विषय नहीं है, आपने क्योंकि छेड़ा तो मुझे ये फैक्ट्स रखना पड़ा, पर मैं तहसीन से पूछना चाहता हूं, एनी राजा जो है उसके पेट में क्या दर्द है बताइए।
जवाब तहसीन, जवाब इस बात का तहसीन, क्विक रिएक्शन।
एनी राजा के पेट में क्या दर्द है
नहीं, एनी राजा Rahul Gandhi जी के खिलाफ उन्होंने चुनाव लड़ा था, तब भी हार गई और अब प्रियंका जी के खिलाफ भी हारेगी। Rahul Gandhi जी के खिलाफ बड़े मार्जिन से हारी, प्रियंका जी के खिलाफ और भी बड़े मार्जिन से हारेगी।
बताओ विवेक श्रीवास्तव।
ये लेफ्ट को गंभीरता से नहीं लेना चाहिए। लेफ्ट सिर्फ केरल में, ठीक है, मैं मानता हूँ इंडिया अलायंस के पार्टनर्स है, मैं इस बात को मानता हूँ, उनका रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन वो उनकी ऑपोजिशन है वहां पर, तो उनको अधिकार है बोलने का और वो और भी बड़े मार्जिन से हारेगी। लेकिन डरी हुए भाजपा है कि प्रियंका जी आ रही है पार्लियामेंट में, और मैं दोबारा से कह रहा हूं रॉबर्ट जी भी आएंगे, आप जो कर सकते आप करिए, जो कर सकते करिए, आप पहले आरएसएस को ठीक कीजिए, आरएसएस आपको लेक्चर दे रहा है, आप पहले आरएसएस से पैचअप कीजिए।
देखिए, ये तो अच्छी बात है कि अब जो लोग आरएसएस को अनेकों प्रकार की गालियां देते थे, आज उनके लिए परम पूजनीय सरसंचालक जी का बयान भी कितना महत्व रखता है। तो मुझे लगता है ये बदलती हुई तस्वीर अच्छी है।
जी जी
आरएसएस की सारी बातों से फिर इत्तेफाक रखिए ना आप। और दूसरी बात मैं आपसे इतना पूछना चाहता हूं तहसीन पूनावाला, आप लोग तो कहते हैं ना हमारी पार्टी लोकतांत्रिक तरीके से बैठती है, बात करती है, चर्चा करती है।
जी, ये, ये
सीडब्ल्यूसी और सीईसी की मीटिंग कब हुई Priyanka का टिकट तय करने के लिए?
बिल्कुल।
जवाब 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 जवाब, ये इसका शार्प रिप्लाई।
सीईसी की मीटिंग कब हुई?
देखिए, bjp एक आरोप लगाती है कि आप परिवारवादी पार्टी है और परिवारवादी पार्टी होने के नाते अब फैसले भी परिवार ही ले रहा है।
कांग्रेस के अध्यक्ष खड़गे जी है, प्रपोजल आया था केरला प्रदेश कांग्रेस से और rahul gandhi जी ने, आ, उसके बाद rahul gandhi जी ने इसको प्रेजेंट किया और खड़गे जी के पास कांग्रेस के कॉन्स्टिट्यूशन में प्रेसिडेंट के पास विशेष अधिकार है कि वो फैसले ले सकते हैं और टिकट दे सकते हैं और वो दिया गया है। सीडब्ल्यूसी की मीटिंग में रेक्टिफाई होगा, कांग्रेस का कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लीजिए, कॉन्स्टिट्यूशनल हुआ है, नहीं हुआ तो आप
ओके ओके,
एक तस्वीर दिखा सकता हूं,
चैलेंज कीजिए इसे कोर्ट के अंदर, कीजिए ना चैलेंज।
एक तस्वीर दिखा सकता हूं।
ये तस्वीर सार्वजनिक है वैसे,
नहीं नहीं, ये सार्वजनिक तस्वीर पर ये इंपॉर्टेंट क्यों है मैं बताता हूं।
क्या तस्वीर है ये?
ये, ये तस्वीर है प्रियंक, Priyanka वाड्रा है, rahul gandhi है, soniagandhi है, मल्लिकार्जुन खड़गे है और केसी वेणुगोपाल है।
जी अच्छा, ये तो सार्वजनिक है वैसे। जी,
ये पांच लोगों की चर्चा में तय कर दिया
केसी वेणुगोपाल, rahul gandhi, soniagandhi, मल्लिकार्जुन खड़गे और Priyanka, Priyanka वाड्रा।
Priyanka वाड्रा।
यानी
अब मैं मतलब कि तीन सदस्य एक ही परिवार के निर्णय कर रहे हैं कि एक और सदस्य को टिकट मिले या ना मिले, और संविधान कांग्रेस का मैंने भी पढ़ा है, वहां पर कहां पर भी सीईसी के बिना टिकट तय करने का किसी के पास अधिकार नहीं है।
ये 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 इंपॉर्टेंट। अनुराग कुछ कहना चाह रहे हैं। अनुराग, अनुराग, अनुराग रिप्लाई, परिवारवाद के ऊपर आपकी राय।
देखिए, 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 दे, देखिए मैं, हाँ, और मुझे बोलने दीजिएगा प्लीज, टोकिएगा नहीं, मैं अपनी बात कह रहा हूँ।
अमीश भाई सुनिए, सुनिए ना अमीश भाई, किया।
देखिए, इनका कहने का मतलब था, देखिए इन्होंने बोला खड़गे जी है, ए, मैंने पूरी बात कह रहा हूँ, एक बार बात करना दो।
नहीं अनुराग जी, पहले महंगाई पर बोलिए, कर्नाटका में महंगाई बढ़ी है उसके ऊपर क्या है? जल के जीव जंतुओं के लिए बोलने वाला अनुराग इंसानों के लिए नहीं बोल पा रहा है।
अरे यार, इनको क्यों आपने स्टूडियो में बैठाया है भाई? इस स्टूडियो में क्यों बैठाया इसको यार कि मैं अपनी बात ही नहीं कह पाऊं।
नहीं, ये जो नींबू लाते थे ना अमीश जी, नींबू लाते थे नहीं लाते थे?
स्टूडियो में माइक ऑफ करो भाई, माइक ऑफ करो, असर हो गया है।
अमीश जी के प्रोड्यूसर वो नींबू वाली फोटो निकालना जरा। नहीं नहीं, नींबू लाने वाले अनुराग चुप क्यों हो
अरे वो दिमाग पे
देखिए, इस
गए?
असर हो रहा है भाई, हारने का, हारने का।
समय हमारे साथ स्टूडियो में आ गए हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम। मैं चाहता हूं कि वो स्टूडियो में प्रवेश करें। आचार्य जी, आपका अभिनंदन है न्यूज़ 18 पर। और बड़ा बड़ा बयान दिया है आचार्य प्रमोद कृष्णम ने, बड़ा बयान दिया है। और वो बयान है, वो आचार्य जी आपका जो बयान है वो बयान क्यों आया है, वो आपने क्यों दिया है?
ठीक है, ठीक है, जीते रहो। आप कौन से बयान की बात कर रहे हैं अमित जी?
मैं बोल रहा हूं जो आपने Priyanka जी के लिए बोला है कि Priyanka gandhi वाड्रा सबसे लोकप्रिय चेहरा है, लेकिन वो खास मकसद के लिए वहां गई हैं।
देखिए
हिंदू वोटर्स में भरोसा नहीं है Congress Party को।
देखिए अमित जी, ये, ये बात मैं कह रहा हूँ इसलिए ना मानी जाए, ये तो प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है।
पार्टी में ऐसे लोग बहुत ज़्यादा हैं जो हिंदू शब्द, हिंदू नाम से भी राम मंदिर राम मंदिर का बहिष्कार, निमंत्रण का बहिष्कार तो ये तो
लेकिन ये लाइन आपने क्यों ली?
नहीं नहीं, ये तो because Wayanad का जो पॉपुलेशन है उसका
उसमें 40 परसेंट मुसलमान है 20 परसेंट ईसाई है।
वो हाँ तो इसलिए Priyanka gandhi जी तो एक बहुत बड़ा चेहरा है Congress Party का, निसंदेह मैं अभी भी कह रहा हूँ। और Priyanka gandhi जी को कहीं ऐसी जगह से लड़ाना चाहिए था, जनरल इलेक्शन में लड़ाना चाहिए था। Priyanka gandhi जी को जनरल इलेक्शन में अगर लड़ाते तो एक मैसेज जाता, एक इम्पैक्ट पड़ता जो
आप कह रहे हैं कि Priyanka के प्रभाव को कम करने का प्रयास हुआ है बाई इलेक्शन में लड़वाकर।
डेफिनेटली बाई इलेक्शन में लड़ाने से क्या होगा एक मेंबर।
तो आप तो आरोप लगाते हैं कि कांग्रेस में राहुल वर्सेस Priyanka है, लॉबी है दो।
अब आप इतनी जल्दी जल्दी इतने सारे सवाल मुझ पर करेंगे और मेरा कोई जवाब पूरा नहीं होने देंगे तो कैसे काम चलेगा?
जी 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 जी।
वैसे ही दुधारी तलवार में गर्दन है मेरी। <laughs> तो सवाल इस बात का है कि Priyanka gandhi जी को अगर वाकई Congress Party उनको ऑनर देना चाहती है तो उनको तो Congress Party का अध्यक्ष बनाना चाहिए। दूसरी बात यह है कि Congress Party का अध्यक्ष नहीं बना, उनको वर्किंग प्रेसिडेंट भी नहीं बनाया गया। तीसरी बात, जनरल इलेक्शन में अगर Priyanka gandhi लड़ती तो कांग्रेस के वर्कर में एक उत्साह पैदा होता और कांग्रेस के वर्कर में ये मैसेज जाता कि हो सकता है Priyanka gandhi प्राइम मिनिस्टर भी बन सकती हैं, तो इसका फ़ायदा पार्टी को मिलता, Congress Party को मिलता। आज Priyanka gandhi जी को चुनाव लड़ा करके सिर्फ उन्हें एक एमपी बना देना, और मुझे लगता है कि Priyanka gandhi जी की जो घोषणा रात हुई है वो भी उनकी घोषणा करना।
लेकिन राहुल जी ने तो यह भी बोला था कि अगर काशी से लड़वाते तो प्रधानमंत्री मोदी चुनाव हार जाते।
देखिए amish devgan, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं कह रहा हूँ कि एक तो Priyanka gandhi जी को वो सीट देना जिस सीट पर मतलब चालीस ट्वेंटी साठ बासठ परसेंट नॉन हिंदू है। दूसरी बात, Priyanka gandhi जी उत्तर प्रदेश छोड़ना नहीं चाहती हैं। Priyanka gandhi जी उत्तर प्रदेश से बहुत लगाव रखती हैं, उनको उन्होंने 20 साल से देखा है। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि Priyanka gandhi जी की जो घोषणा हुई है वो टिकट का जो प्रोसेस है कांग्रेस का, उस पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है।
जी।
क्या कि उन, उन, उन्होंने तो टिकट मांगा नहीं, जिला कांग्रेस कमेटी ने रिकमेंड नहीं किया, प्रदेश कांग्रेस, तो ये जो central election committee, central working committee, Congress working committee, ये जो बना रखी हैं ये फिर नाम की हैं। और पांचवा इंपॉर्टेंट पॉइंट,
Priyanka को टिकट के लिए किसको बोलने की जरूरत है? Priyanka gandhi वाड्रा को।
इसका मतलब
आपको लगता है Rahul Gandhi और Priyanka gandhi को टिकट बोलने की जरूरत है? किसी को उनको टिकट चाहिए?
नहीं, इसका मतलब, इसका मतलब कांग्रेस इसका मतलब Congress Party क्या एक ओनरशिप की पार्टी कंपनी है।
पार्टी उनकी है जी। एक अब मुझे इस पे तहसीन पूनावाला से कमेंट लेना पड़ेगा।
ये एक लास्ट बात और लास्ट लास्ट और Priyanka gandhi जी का टिकट डिक्लेयर किस दिन हुआ?
जी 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 जी
बकरा ईद के दिन। तो सारी चीजों को मिला के देखिएगा,
अरे क्या है ये आचार्य
जी जी तहसीन तहसीन।
मेरा, मेरा सारी चीजों को मिला के देखिएगा।
जी?
अब Priyanka gandhi को आप सिर्फ एमपी बना के लाएँगे तो क्या फर्क पड़ जाएगा?
देखिए पॉलिटिकली तो स्ट्रैटेजी अच्छी है, 40% मुसलमान है, बकरीद पर घोषणा होगी तो पॉलिटिकली तो वोट ज्यादा पड़ जाएगा ना।
Priyanka, देखिए, देखिए, नहीं, नहीं, नहीं,
एनी राजा हार जाएगी विवेक जी की पार्टी वहां पर।
पर हलाल कौन हुआ ये सवाल सवाल है।
rahul gandhi जी, राहुल जी अमेठी हारे तो उन्हें अमेठी नहीं छोड़ना चाहिए था, उन्होंने अमेठी छोड़ा। फिर Wayanad जीते, अब Wayanad छोड़ दिया, raebareli, तो Priyanka gandhi जी को raebareli लड़ना चाहिए था।
raebareli लड़ना चाहिए था, ओके, लेकिन प्रोसेस तो तब भी यही होता तहसीन पूनावाला।
मुझे मेरा एक कहना,
ईद के दिन घोषणा हुई।
नहीं, वो भी बकरा ईद के दिन,
ये ये मैं आचार्य जी की बहुत इज्जत करता हूँ, उनको मैं हमेशा उनसे,
ईद के दिन घोषणा हो, मीठी ईद के दिन तो, तो चलता है, उसका तो स्वागत करता मैं। बकरा ईद के दिन घोषणा की, तो ये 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 क्या स्ट्रेटेजी है भाई?
चलिए चलिए आचार्य जी को समाप्त होने दीजिए, फिर मैं बोलता हूँ।
आचार्य जी को क्यों समाप्त कर रहे हो भाई?
ओके ओके, अच्छा,
नहीं, तहसीन तहसीन तो जो मुझे समाप्त कर दें तो भी कोई बात नहीं, मैं तो दुआ ही दूंगा उनको।
Okay okay, Tehseen Poonawalla make your point.
नहीं नहीं, आप, आपकी दुआएं हमेशा मेरे साथ रहेगी आचार्य जी, आपका आशीर्वाद बना रहे। लेकिन कल, लेकिन मुझे नहीं लगता इसको ईद से इस, इसका कोई, उसका कोई कनेक्शन था। कल 17 तारीख थी और शनि चल रहा है 8 नंबर, मुझे लगता है उसका ज़्यादा कनेक्शन था, इसका ईद से कोई कनेक्शन नहीं था, ये आप जानते हैं सर। और शनि का साल चल रहा है। लेकिन ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि, और शनि बहुत अच्छा चल रहा है, और मैं ये बात मानता हूँ, अगर Priyanka जी लड़ती वाराणसी से, माननीय प्रधानमंत्री हार जाते, केवल 1.5 लाख वोटों से भी जीते हैं, तो वहाँ से उनको हार, अगर हार भी नहीं होती तो बहुत टाइट मुकाबला होता, अगर वे जीतते भी तो 5-6 हज़ार वोट से जीते। महत्वपूर्ण बात यह है कि हर कांग्रेस का कार्यकर्ता, हर कांग्रेस का समर्थन, मेरे समर्थक मेरे जैसा चाहता है कि श्रीमती Priyanka gandhi वाड्रा जी पार्लियामेंट में आए और Congress Party की आवाज को बुलंद करे। वो वहां जा रही है, भाजपा डरे हुए है, और क्योंकि भाजपा डरी हुई है वो आज लेफ्ट का सहारा ले ली है। वही भाजपा है जो हमेशा लेफ्ट का सहारा लेती, न्यूक्लियर डील में भी देश हित के खिलाफ लेफ्ट का सहारा लेते डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की भाजपा ने, और आज भी वही कर रही है। भाजपा के पास अपना नहीं कोई एजेंडा है, न अपना कोई विजन है, बस लेफ्ट जो कह रही है उसको भाजपा फॉलो कर रही है। तो जितनी इरेलीवेंट लेफ्ट है उतनी इरेलीवेंट भाजपा है
तहसीन से एक सवाल है,
एक सेकंड, एक सेकंड, जितने इरेलीवेंट लेफ्ट है।
इस टॉपिक के अंदर।
ओके, तहसीन से आपका कुछ सवाल है?
एक सवाल है। तहसीन पूनावाला जी बहुत ही इंटेलिजेंट आदमी हैं।
इस टॉपिक जी जी जी
आपने अभी कहा कि अगर Priyanka gandhi जी काशी लड़ती हैं तो मोदी जी हार जाते, और ये rahul gandhi जी ने भी कहा था, तो इसका मतलब मोदी जी को आप लोग हराना नहीं चाहते थे।
हम्म जी
जी, ये तो आप इन्हीं की, इन्हीं, इन्हीं को फंसा रहे हैं, लेकिन
नहीं, बिल्कुल नहीं, लेकिन अजय राय ने, मैं बता रहा हूं, अजय राय ने बहुत अच्छी फाइट दी, संभव, और एक नहीं नहीं मैं बता रहा हूं, अजय राय ने बहुत अच्छी फाइट दी और मोदी जी पीछे भी चल रहे थे, तो उनको हराने के लिए सीधे सीधा ही जवाब दे रहा आचार्य जी, आप ही से सीखा हो, बिल्कुल उनको हराना था।
अब आप इसको उधर मत मोड़िएगा। नहीं तहसीन, आप तो सवाल का सीधा जवाब देने के लिए जाने जाते हो।
ये, ये बात तय हुई कि Priyanka जी raebareli और अमेठी पे फोकस करेगी और, और, और अजय राय जी वाराणसी से लड़ेंगे, और एक टाइम पर माननीय प्रधानमंत्री ट्रेल भी कर रहे थे 11,000 वोटों से, तो फाइट अच्छी हुई।
नहीं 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 तहसीन, अमीश मेरा मेरी मेरी बात को इन तक पहुंचाइए आप।
और अगर, अगर थोड़ी सी स्ट्रैटेजी, नहीं नहीं नहीं
नहीं, देखिए वो अनुराग भदौरिया भी काफी देर से इंतजार कर रहे हैं, उनको, उनको भी लेना है,
नहीं, अनुराग जी को भी सुनेंगे।
आचार्य जी सुन लीजिए ना,
उनको जि, ज, उनको देखिए raebareli में अगर Congress Party जीती है तो अनुराग भदौरिया की पार्टी का भी बहुत बड़ा हाथ है भाई।
नहीं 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 उन नो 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 नहीं, अनुराग भदौरिया जी की पार्टी की वजह से ही कांग्रेस की सीटें आई हैं।
कांग्रेस उन्हें भूली जा रही है, आप सब भूले जा रहे हैं उनको।
माफ करना, अगर 2027 का चुनाव होगा और समाजवादी पार्टी ये घोषणा कर दे कि 400 सीट समाजवादी लड़ेगी तो कांग्रेस की क्या हालत होगी?
कांग्रेस के सपने उत्तर प्रदेश में बहुत बड़े बड़े हो चुके हैं, अब वो कह रहे हैं कि हम तो 100 सीटों से ज्यादा पे चुनाव लड़ेंगे।
मगर मेरे सवाल का जवाब तहसीन ने नहीं दिया।
जी जी, कोशिश करेंगे मेरे डॉक्टर अनुराग भदौरिया, जो यहाँ पे चर्चा चल रही है, जो, जो अनुराग भदौरिया जो चर्चा चल रही है वो ये है
मैं दे रहा था, आप बीच में बोल रहे थे आचार्य जी।
मैं अपनी बात कह रहा
कि परिवारवाद, मतलब Priyanka gandhi वाड्रा को भी टिकट लेने के लिए किसी से पूछना पड़ेगा क्या? वो तो वन इन फैमिली है। अब जैसे डिंपल जी को थोड़ी पूछना पड़ेगा, टिकट है तो उन, उनको तो मिलेगी, या धर्मेंद्र यादव है इनको तो टिकट मिलेगी, ये तो परिवार के लोग हैं भाई।
हूँ, आप मुझे बोलने दीजिएगा प्रभु, आ, प्रभु, ओफो, अरे भाई अब मुझे, आप मुझे बोलने दीजिए।
आप मुझे बोलने दीजिएगा, कम से कम दो मिनट बोलने दीजिएगा, आपकी कृपा होगी अगर आपकी बैटिंग वैटिंग सब ठीक हो गई हो तो।
जी जी।
देखिए, सवाल यह है कि पहला सवाल जो था उसका जवाब नहीं मिला। bjp के प्रवक्ता ने क्या बोला, अगर आज डिबेट रेल एक्सीडेंट पे होती तो हम बोलते। आज कमाल की बात कर रहे हैं, अगर हम कहीं जाएँगे और ये पता चलेगा कि किसी के परिवार, मेरे परिवार में कोई हादसा हो गया है, तो क्या हम वो फंक्शन अटेंड करेंगे या वहां कहेंगे कि नहीं नहीं हम इस, हम तो यहां आए थे फंक्शन अटेंड करने, ये बात करने, अभी वो बात नहीं करेंगे, परिवार में जो हादसा हो गया हो गया।
नहीं, आपने इनको बताया नहीं था डिबेट का विषय।
ये bjp के प्रवक्ता हैं, सोचिए, ये कह रहे हैं ट्रेन हादसा हो गया हो गया, अभी ये विषय नहीं है आज का।
नहीं, इस पे एक वाक्य दे दीजिए, इस पे एक वाक्य दे दीजिए,
ट्रेन हादसा हो गया मतलब कोई विषय नहीं है भारतीय जनता पार्टी के लिए।
ए, एक वाक्य दे दीजिए अमीश जी,
विषय क्या है इनके लिए कि कौन कहां से लड़ेगा, ये विषय
अमीश जी एक वाक्य दीजिए।
मैं आपको दूंगा तीस सेकंड,
उसकी इंपॉर्टेंट है। लेकिन वो पर, कहते हैं पूरा देश मेरा परिवार है और परिवार में दस से ज्यादा लोगों की मौतें होंगी, पचास से ज्यादा घायल हो गए, ये मेरा विषय नहीं, आज का विषय नहीं है, आज इस पे चर्चा नहीं होगी।
हम्म।
कमाल की बात है। चलिए, चेहरा तो जनता ने देख लिया कि ये भारतीय जनता पार्टी का असली चेहरा है।
नहीं नहीं अमीश जी इस प्रकार से नहीं चलेगा, एक, एक मिनट दे दीजिए, इस पे काउंटर के लिए एक
अब दूसरी बात, जहां तक परिवारवाद की बात कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी
मैं
सेकंड दे दीजिए,
में
आपको दूंगा चार,
एक वाक्य दे दीजिए, नहीं इसी पे एक वाक्य दे दीजिए, उसके बाद चलते रहिए।
परिवारवाद की जहां तक सुन लीजिए, अगर उत्तर प्रदेश में बात करेंगे तो निषाद पर नहीं,
मैं
नहीं नहीं
मेरी पूरी बात हो जाए,
आपको मौका दूंगा।
उस पे, उस पे चलते रहिए ना आगे, एक वाक्य दे दीजिए ना, यहाँ पर एक वाक्य दे दीजिए अमीश जी, एक वाक्य, केवल एक वाक्य अमीश जी, केवल एक वाक्य, मैं आपसे अनुमति लेकर बोल रहा हूं अमीश जी, ये मत होने दीजिए, एक वाक्य मुझे दे दीजिए
नहीं नहीं मेरी पूरी बात हो जाए, कोई वाक्य नहीं, चेहरा सामने आ गया है, जनता ने देख लिया है, जनता ने देख लिया है। झूठ बोलने वाले कहते हैं देश मेरा परिवार है, लेकिन ट्रेन एक्सीडेंट हो जाता है, हम उस पर मुद्दा उठाते तो कह रहे हैं आज
ओके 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 शहजाद
अमीश
का मुद्दा नहीं है
पूनावाला,
जी, एक वाक्य,
ये।
अब आपने अपनी बात को डेढ़ मिनट रख लिया, अब शहजाद पूनावाला के तीस सेकंड है।
कमाल की बात कर रहे हैं। अब मैं पूरी बात कर रहा हूं, अब नहीं, नहीं अभी मैं बात बोला ही
शहजाद पूनावाला,
अमीश जी एक वाक्य मुझे दे दीजिए इसमें।
नहीं, अरे अभी तो दूसरी बात बोलनी है, दूसरी बात तो बोल लूं।
अच्छा ठीक है, ही वांट्स टू रिस्पॉन्ड.
अरे वही तो बोल रहे हैं जब से आए यहाँ से।
अनुराग, आप, आप ही के बता रहा हूं, पहले तीस सेकंड बोलने दीजिए इनको।
आप एक नहीं, आप स्लॉट कर दीजिए कि
ओके, ऑडियो डाउन, शहजाद तीस सेकंड, थर्टी सेकंड।
अमीश जी, जब आपने इस विषय को तय किया कि आज डिबेट इस चर्चा पे होगी, तो अगर इनको लगता है कि और किसी विषय पर डिबेट नहीं होनी चाहिए तो आज जुड़े क्यों? अनुराग भदौरिया इस डिबेट में आए क्यों? क्या उनको बताया नहीं था आपके गेस्ट टीम ने कि किस विषय पे?
नहीं बिल्कुल नहीं, जानकारी देते हैं हम लोग।
तो उनको पता था, तो ये इतने नहीं नहीं नहीं, मुझे भी पता था, आचार्य जी को भी पता था।
आपको पता था टॉपिक क्या नहीं पता था आपको? आचार्य जी को?
यस।
तो मुझे लगता है कि ये तो सबसे बड़ी बेशर्मी है कि अनुराग भदौरिया जिस मामले पर हम लोग को एकमत होना चाहिए उस पर राजनीति करने के लिए आज डिबेट पे आए। मतलब अनुराग भदौरिया जिसके मुंह से 1700 एक्सीडेंट हो गए यूपी के जमाने में, एक शब्द नहीं निकला, आज अनुराग भदौरिया शुद्ध रूप से लोगों की मौत हुई है, रेलवे में एक्सीडेंट हुआ है, उस पर राजनीति करने के लिए आए। और जो अनुराग भदौरिया को जन सामान्य का सवाल पूछा जा रहा है कि क्यों वहां पर 3 रुपए डीजल बढ़ा, उस पर जवाब देने के लिए तैयार नहीं है। अनुराग भदौरिया यह बताने के लिए तैयार नहीं है कि 1 लाख रुपए कब जमा होंगे महिलाओं के अकाउंट में, वो जन समस्या है, उस पर बोलने को तैयार नहीं है। मतलब शुद्ध राजनीति करने के लिए अनुराग भदौरिया आज डिबेट में आए हैं, ये उनका असली चेहरा आज उजागर हो चुका है।
जी जी जी, अब ओके ओके अनुराग भदौरिया, अनुराग भदौरिया क्या प्योर पॉलिटिक्स करने के लिए आए हैं?
जवाब दे, जवाब दे
क्योंकि ट्रेन हादसा हुआ वो दुखद है और उसकी संवेदना है।
नहीं, अब डीजल पेट्रोल के दाम पर बोले, अब डीजल पेट्रोल के दाम पर
भारत का शासन, भारत की सरकार, रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जो वहां पर काम कर सकते थे वो कर रहे हैं। हमने खुद देखे दृश्य, अश्विनी वैष्णव किस तरह से एक बाइक पर पीछे बैठ के जा रहे हैं और वहां पर मदद कर, करने का पूरा प्रयास कर रहे हैं बतौर रेलवे मिनिस्टर।
हाँ मैं बोल लूं,
मेरा प्रश्न आपसे ये है डॉक्टर अनुराग भदौरिया कि ये जो परिवारवाद की बेला है, इसके ऊपर डबल इंजन है, ट्रिपल इंजन है या इंजन ही चौगुना है?
हाँ मैं बोल लूं, हाँ हाँ अभी हाँ
और इस इंजन को किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी अच्छा अच्छा बोलने दीजिए।
इस पर आपका जवाब आएगा, मैं वेट कर रहा हूं, हाँ बोलने दे रहा हूं, लेकिन सवाल का जवाब दीजिएगा।
हाँ वेट कीजिए, लेकिन बीच में टोकिएगा नहीं प्लीज। हाँ हाँ प्लीज टोकिएगा नहीं, हम तो जवाब दे ही रहे हैं।
आपने डेढ़ मिनट बोला, आपने आपने कभी पानी पे बोला, कभी इस पे बोला, विषय पे भी बोल लीजिए महाराज।
अरे कहाँ बोलने देते हो आप? bjp को बुलवा रहे हो आप, bjp को बैठवा के बुलवा रहे हो, कहाँ बोलने देते हो? विपक्ष की तो आवाज जाने नहीं देते आप। इतनी अगर ईमानदार आप हो जाते तो हमें चिल्लाना पड़ता क्या?
कमाल की बात है, कहां bjp बोल रही है? आचार्य प्रमोद कृष्णम bjp के हैं क्या?
इतनी देर से मैं चिल्ला रहा हूं, मुझे बोलने नहीं देते आप।
आचार्य प्रमोद कृष्णम bjp के हैं क्या? तहसीन पूनावाला bjp के हैं क्या?
अरे आप मुझे बोलने नहीं दे रहे आप, आप मुझे बोलने नहीं दे रहे हो।
विवेक श्रीवास्तव bjp के हैं क्या?
अरे छोड़िए आप, क्या आप, आ, आ, आप, आप, आप बोले, अरे आप, मैं, मैं बोल रहा हूं, आप, आपने तुरंत शहजाद पूनावाला को बुलवा दिया, मेरी बात पूरी नहीं हुई और फिर आप ताली टोकने लगे, बोलिए बोलिए बोलिए, ये नाटक चल रहा है क्या?
आप bjp के हो क्या?
अरे मेरी बात पूरी होने दीजिए, मेरा जवाब पूरा नहीं हो पाता, आधी बात लेके आप चले जाते हो जनता के सामने। ये जनता देख रही है तभी भारतीय जनता पार्टी को हरा रही है। कितनी बैटिंग की जाएगी भारतीय जनता पार्टी के लिए? हम जनता का मुद्दा उठाते हैं, आप बीच में काट देते हो मेरी बात।
पेट्रोल डीजल पर बोल दो अनुराग, चलो आप तो जनमानस की बातें उठाते हैं, कर्नाटका में पेट्रोल डीजल पर बोल दो, चुनौती है,
इसके मतलब ये देश की जनता देखती है कि अन्याय होता है, तभी देश की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को हराया। उत्तर प्रदेश से तैंतीस सीटें दी हैं, सैंतीस सीटें मुझे दी हैं।
आपके साथ अन्याय हो रहा है। एक सेकंड, एक
कर्नाटका में
मुझे, मुझे बोलने नहीं
सेकंड,
पेट्रोल डीजल पर बोल
दे रहे हैं। अब
आपके साथ
दो, चलो।
मुझे बोलने दीजिए, अब मुझे बोलने दीजिए, अब मुझे बोलने दीजिए, अब मुझे बोलने दीजिए, अब मुझे बोलने दीजिए।
अन्याय हो रहा है। जनता, जनता जानती है कौन न्याय करता है, कौन अन्याय करता है, और जनता यह भी जानती है कि कौन, कौन बोलने के बाद चुप ही नहीं होता, उसकी रेलगाड़ी रुकती नहीं है, ब्रेक ही नहीं लगती।
परिवारवाद पे बोल लूं? आप बोल लूं, आप बोल लूं?
लेकिन बोलिए, अब अपनी बात को रखिए पचास सेकंड।
अरे अभी तो मैं बोला भी नहीं और रेलगाड़ी रुकती नहीं है। अब मैं बोलूं, देखिए सवाल यह है कि इन्होंने परिवारवाद की बात की। बताइए भारतीय जनता पार्टी में परिवारवाद बताऊं आपको, इनको सत्ता से मतलब है, जहां सत्ता की जरूरत होती है वहां सबको गले लगाते हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर में अपना दल को गले लगाए, परिवारवादी पार्टी है। ये यहाँ पे निषाद पार्टी को अपने गले लगाए, राजभर जी को अपने गले लगाए, वहां शिवसेना को अपने गले लगाए, एनसीपी को अपने गले लगाए। और जब इनको सत्ता बनाने के लिए जम्मू कश्मीर में पड़ती है तब भी पीडीपी के साथ बना लेते हैं। आज चिराग पासवान को साथ अपने गले लगाएंगे, परिवारवादी नहीं है। जब इनको सत्ता की जरूरत होती है तो चौटाला भी ले आते हैं। आ, आ, आज देखिए टीडीपी के साथ भी है। और अगर इनके अंदर में झांक के देखेंगे तो राजनाथ सिंह के क्या, क्या बेटा यहां परिवारवाद से नहीं आता? क्या पूछता हूं यहाँ पे अनुराग ठाकुर परिवारवाद से नहीं आते? सिंधिया की पूरी पूरी फैमिली इनके साथ परिवारवाद से नहीं आती? उत्तर प्रदेश में कितने एमपी जिनके बेटे लड़े परिवारवाद से नहीं आती? कमाल की बात करते हो, कौन सा परिवारवाद की बात करते हो? बाप बेटे की तो परिवारवाद होता है, और कौन सा परिवारवाद है?
हाँ बिल्कुल।
आपने जहां सत्ता बनानी है वहां परिवारवाद आपने भर रखा है। आप देश की जनता को क्या, आ, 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 क्या किस तरह की बातें करते हैं? देश की जनता सब जानती है। और आप जब भ्रष्टाचार की बात करते हो तो भ्रष्टाचारी जो आपके साथ आ जाते हैं वो सदाचारी हो जाते हैं। आप उनको अपने, अपने गले लगा लेते हो, बोले आप पाक साफ हो गए।
अनुराग जी,
आपने देश के साथ धोखा किया, देश की जनता ने आपको हराया इसीलिए क्योंकि आप जन, देश की जनता के साथ झूठ बोलते रहे।
अब आपने बोल लिया, हराया है
आपने किसानों को के साथ अन्याय किया, महिलाओं के साथ अन्याय किया, युवाओं के साथ अन्याय किया, छात्रों के साथ अन्याय किया।
नहीं, पर यह बार बार क्यों कह रहे हैं हराया है हराया है?
पूरा देश की जनता आपसे त्रस्त हो गई है। इसलिए आज बैसाखी पे हो, इसलिए आप बैसाखी पे हो, इसलिए आज बैसाखी पे हो।
मतलब ये आप गलती से त्रुटि नायक, त्रुटि हो रही है आपसे कि bjp को हराया है। bjp की 240 सीटें हैं, इंडिया अलायंस की सारी पार्टियों को मिला ले तब भी वो bjp के मुकाबले कहीं खड़ी नहीं होती।
बिल्कुल हराया है। 240,
bjp हारी कैसे है?
240 सत्ता नहीं मिली, सत्ता नहीं, हाँ 240, 272 चाहिए होते ना, 272 चाहिए होते ना, 240 पे जनता ने लाके रोक दिया है।
मतलब मैं जानना चाह रहा हूं। एक सेकेंड शहजाद, हारी कैसे bjp?
और आमिर जी, अगर चुनाव दोबारा हुआ तो 40 सीटें नहीं आएंगी इनकी, मैं लिख के दे रहा हूं, आप कहीं लिखवा लीजिए स्टाम्प पेपर पे। भारतीय जनता पार्टी को जनता देश की देखना नहीं चाहती है, देखना नहीं चाहती, क्योंकि ये जनता के साथ नहीं खड़े हैं, ये सत्ता के साथ खड़े हैं।
तो फिर अभी तो चुनाव हुआ है, आप देश में एक और चुनाव थोपना चाहते हैं।
बैसाखी पे आके खड़ा कर दिया, आज बैसाखी पे लाके खड़ा कर दिया जनता ने।
आप कह रहे हैं दोबारा चुनाव करवा लीजिए, दोबारा मतलब इतना खर्चा दोबारा करवा लीजिए। ओके शहजाद पूनावाला, आप लोगों को जनता देखना नहीं चाहती है।
अरे जब दोबारा चुनाव होगा, जहां भी होंगे, जहां भी चुनाव होंगे, जिस राज्य में होंगे, जहां
आज तो, आज तो मैं बड़ा प्रसन्न हूं, आज तो मैं बड़ा प्रसन्न हूं, आज तो मैं बड़ा
Okay sir, you made your point, बोलिए।
उपचुनाव होंगे,
आज तो मैं बड़ा प्रसन्न हूं कि देखिए लेफ्ट के नेता भी बैठे हैं, वो भी Wayanad का चुनाव लड़ेंगे, पर समाजवादी पार्टी ने लेफ्ट को लात मारते हुए कह दिया है कि Priyanka के साथ ही हम खड़े हैं। मतलब विवेक श्रीवास्तव जी का चेहरा देखने लायक था। पहले कांग्रेस के बोल, पक्ष से बोलने वाले तहसीन पूनावाला ने बोला कि लेफ्ट तो इरेलीवेंट हो गया, और अब समाजवादी पार्टी के नेता बोल रहे परिवारवाद है तो होने दो, हम तो Priyanka चाहते हैं। लेफ्ट की क्या हैसियत बन चुकी है बताइए कि दो साथी उनके इसी शो पर बैठकर उन्हें अपना आईना और चेहरा दिखा रहे हैं, और वो भी उस प्रदेश में जहां पर लेफ्ट की थोड़ी सी बची हुई इज्जत है।
bjp का परिवारवाद बताओ ना। सिंधिया फैमिली परिवारवादी नहीं है क्या?
अब बताइए कि लेफ्ट पार्टी वाले क्या बोलेंगे।
अनुराग ठाकुर परिवारवादी नहीं है क्या?
इसीलिए मैं कह
Okay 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 okay,
अपना दल
रहा था कि
left party वाले से
परिवारवादी
आप लेफ्ट
विवेक, विवेक से मैं
नहीं है
वाली वाले
राय लेता हूं।
क्या?
विवेक जी, विवेक जी, विवेक जी,
कांग्रेस का झंडा उठा, उठाते
शिवसेना शिंदे
विवेक
रहे और
परिवारवादी
जी, तीस
देखिए
लेफ्ट को उन्होंने ही
सेकंड
नहीं है क्या?
दिखा दिया अपना
जी,
देखिए
असली चेहरा।
विवेक जी तीस सेकंड, then आचार्य जी।
देखिए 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 बड़ी क्लियर सी बात है जी। अब देखिए, सबसे पहली चीज़ तो मैं आचार्य जी की बात पे बोलूँगा, बड़ा इज्जत करता हूँ मैं इनकी, कि भाई ईद के दिन अगर टिकट डिक्लेयर करेंगे तो मुसलमान वोट दे देंगे, दिवाली के दिन अगर टिकट डिक्लेयर करेंगे, कैंडिडेट डिक्लेयर करेंगे तो हिंदू वोट दे देंगे, गुरुपूरब के दिन करेंगे तो शायद सिखों का वोट आ जाएगा। ऐसे थोड़ी नहीं होते देश की राजनीति। आप जब भी करते हैं, मेरे ख्याल से ये आपको रिस्पेक्ट देनी चाहिए लोगों के मैंडेट को, कि लोग सोच समझ कर वोट करते हैं, कम या ज़्यादा। दूसरी चीज़, शहजाद पूनावाला बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, मुझे नहीं मालूम कि अभी चुनाव का रिजल्ट आ ही रहा था कि शाम को प्रधानमंत्री bjp के ऑफिस में चले गए और अपने आप को प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट भी घोषित कर दिया। जेपी नड्डा साहब ने बोला साहब मोदी साहब फिर से तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। कोई एनडीए की मीटिंग हुई थी, bjp की वर्किंग कमेटी की मीटिंग हुई थी, पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की मीटिंग, किसकी मीटिंग हुई थी? या तीन चार आदमियों ने मिलकर के bjp को हाईजैक कर रखा है और ले लेते हैं डिसीजन।
दल की मीटिंग हुई थी।
और आपने, आपने ये आचार्य प्रमोद कृष्णम जी ने ये भी एक बात कही, बोला साहब हिंदुओं को देख करके राजी नहीं है कांग्रेस, पता नहीं कैसे कह रहे हैं ये और किस आधार पे कह रहे हैं।
चलिए मैं जवाब
अयोध्या, चित्रकूट, नासिक, जितने हिंदुओं के तीर्थ स्थल हैं, हर जगह bjp को नकारा गया है। इंडिया गठबंधन, इंडिया अलायंस की पार्टियां वहां पे जीती हैं, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस ने एक अच्छा प्रदर्शन करा उत्तर प्रदेश में। तो इन चीजों को हमें रियलाइज करना चाहिए, इनको आप ब्रश अराउंड नहीं कर सकते कारपेट के अंदर।
ओके आचार्य जी, आचार्य जी का जवाब। आचार्य, आचार्य, आचार्य Pramod Krishnam, okay you made your point Vivek ji.
uh, Amish,
Acharya Pramod Krishnam, make your point.
अमी, अमीश जी, पहली बात तो विवेक जी बहुत ही दानिश्वर इंसान हैं। मैंने तीन बातें कही, तथ्यों के आधार पर कही, मेरा इसमें कुछ नहीं है। पहली बात मैंने कहा Congress Party के अंदर Priyanka gandhi सबसे ज़्यादा लोकप्रिय नेता है, उनको पार्टी का चेहरा बनाना चाहिए और उनको कांग्रेस की अध्यक्षता सौंपनी चाहिए, ना कि बाई इलेक्शन में Wayanad से टिकट देना।
दूसरी बात ये मैंने कहा कि उनके कद को छोटा करना है। दूसरा मैंने उठाया कि 60 परसेंट नॉन हिंदू है Wayanad में, 60 परसेंट नॉन हिंदू, ये फैक्ट है, ये तथ्य है, ये मेरे कहने से और विवेक जी आपके कहने से बदलेगा नहीं।
Which is a fact.
तो वहाँ का टिकट देना और वो भी बकरा ईद के दिन टिकट डिक्लेयर करना, ये तीन बात में से मेरी कौन सी बात है? ये तो हुआ है, उस पर मैं क्या टिप्पणी नहीं करूं। और चौथी बात मैं आज मैं कहना चाहता हूं अमित जी आपके चैनल पे कि उत्तर प्रदेश के अंदर, ये भदौरिया जी सुने इस बात को, उत्तर प्रदेश के अंदर Congress पार्टी, उत्तर प्रदेश के अंदर Congress Party और समाजवादी पार्टी मिलकर लड़ी।
मोदी जी वाराणसी से लड़ते हैं, इस पर भी टिप्पणी कर दीजिए। मोदी साहब वाराणसी से लड़ते हैं, इस पर भी टिप्पणी कर दीजिए।
2027 में अगर मैं फिर कह रहा हूं, अगर अखिलेश जी ये फैसला कर लेते हैं कि भाई मैं 400 सीट पर चुनाव लड़ूंगा, तो कांग्रेस की हालत क्या होगी, ये देखने वाली बात है। और जिन सीटों पर कांग्रेस की विजय हुई है वो सब सीटें हैं। इसके लिए मुझे उत्तर प्रदेश के अपने मुस्लिम भाइयों का Congress Party को शुक्रिया अदा करना चाहिए कि वो सीटें हैं जहां 5 लाख, 6 लाख, 7 लाख मुस्लिम हैं। कैराना, सहारनपुर, संभल, मुरादाबाद, यहाँ सब में रामपुर 7 लाख, 8 लाख, 9 लाख तक मुस्लिम वोट हैं। तो कांग्रेस को वाकई शुक्रिया अदा करना चाहिए सिर्फ मुसलमानों का, मुसलमानों के वोट से Congress Party की सीटें आई है।
अयोध्या, अयोध्या, अयोध्या,
इसलिए मुझे लगता है कि Congress Party ने यह फैसला लिया है।
क्या आपको लगता है आचार्य जी, आप क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीति को समझते हैं, उत्तर प्रदेश में हिंदुओं का बंटवारा हुआ और मुसलमान का एक मुश्त वोट वोट Congress Party को पड़ा या सपा को पड़ा?
अमीश नहीं नहीं, हिंदुओं का बंटवारा नहीं कहिए, हिंदू गफलत में थे, हिंदू गफलत में थे कि हम तो जीत ही जाएंगे और वो गफलत में रहेंगे तो 2027 में जीत जाएंगे। वो गफलत में थे और उन्होंने वोट ही पोल नहीं किया।
ओके, ओके, अच्छा, ओके, जी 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 जी, अनुराग कुछ बोलना चाह रहे हैं।
और मुझे लगता है, लास्ट 10 सेकेंड, मुझे लगता है कि Congress Party, Congress Party ने इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए Wayanad seat पे Priyanka जी को उतारा है,
ओके, Wayanad, ओके, इन्हीं बातों को ध्यान में, very important point,
इसी ध्यान में रख।
दस सेकंड का जवाब।
very important political point.
अब विवेक जी की पार्टी क्या करेगी विवेक जी बताएं।
Doctor, doctor Bhadauria, doctor Bhadauria, I, I, doctor Bhadauria, 40 second sharp reply. Doctor Bhadauria, sharp reply.
देखिए, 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 भारतीय जनता पार्टी, देखिए मैं तो कहूंगा आचार्य जी, मैं आपका बहुत सम्मान करता हूं और आपको नमस्कार। हिंदुस्तान को जाति धर्म में मत बांटिए, धर्म की राजनीति से कहीं वोटिंग नहीं होती है। पता है आपको, पूरे उत्तर प्रदेश की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को हराया, हर सीट पे हारे हैं वो। ऐसा नहीं है कि आप तो अपने कैलकुलेशन के हिसाब से तो अच्छा नहीं लगता है कि धर्म के नाम पे राजनीति करो। अयोध्या तो इसीलिए प्रभु राम ने आपको हराया ना, अयोध्या पे राजनीति कर रही थी भारतीय जनता पार्टी, हरा दिया।
देखिए मैं अनुराग जी से बहस नहीं करना चाहता, लेकिन कांग्रेस, लेकिन, लेकिन, लेकिन bjp को हराया कहां
नहीं आपको नहीं, अब मैं सर एक बार रुकिए, मैं बात पूरी हो जाए, मेरी बात पूरी हो जाए, अरे, अरे सिर्फ मेरी बात पूरी हो जाए, मेरी बात पूरी हो जाए सर, सर मेरी बात तो पूरी हो जाए सर, मैं आप बोल लीजिएगा, मैं अभी नहीं टोक रहा, आप तो मेरे सम्मानित हैं, आपका तो मैं सम्मान करता हूं।
भदौरिया जी, हराया कहां? अरे करो करो भाई करो, अच्छा आप करो, बिल्कुल करो, चलिए
मैं तो बस दो लाइन कहूंगा, दो लाइन कहूंगा।
डन, दो नहीं आप 10 लाइन कहिएगा, पूरा सुनेंगे।
जो देते हैं भगवान को धोखा, इंसान को क्या छोड़ेंगे, कसमें वादे प्यार वफा सब बातों है बातों का
वाह, एक सेकेंड शहजाद रुको प्लीज। अब
ठीक है Anurag, Anurag you
क्या।
अनुराग जी, अनुराग जी,
made your point. Okay okay
मेरी बात समझ में आ गई
मैं
okay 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 okay
होगी, मैं किसी पार्टी
अनुराग जी मैं आपसे
okay okay
के बारे में नहीं कह रहा।
ना तो उलझना
okay okay.
अब मैं अपनी
अच्छा
चाहता ना बहस करना,
जो मैंने
अच्छा आचार्य जी, आचार्य
मैं भी आपको बड़ा
कहा जो देते
जी, फिर मैं आपको मौका दे रहा हूं।
प्यार करता हूं, बहुत विद्वान व्यक्ति हैं आप।
हैं, अरे सर आपको नहीं कह रहा हूं मैं।
सुनिए, आपने एक गीत गाया, एक गीत गाया, उसका जवाब गीत से देना चाहता हूं, सिर्फ एक अच्छी तरह से देना चाहता हूं।
हाँ
आया समय बड़ा बेढंगा, आज आदमी बना लफंगा, देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान।
क्या आहा, क्या बात है, bjp के लिए अच्छा बोला आपने, bjp के लिए बहुत अच्छा बोला।
जी जी जी। जी, जी।
देख तेरे इंसान की हालत, देखो
अब ये लफंगा किसको बोला आपने?
नहीं नहीं नहीं, मैंने गीत गाया, अनुराग
bjp ने क्या से क्या बना दिया देश को।
गीत गाया?
भदौरिया जी ने भी गीत गाया।
अच्छा खासा देश, अच्छा खासा इंसानियत का
लफंगा
अब वो समझने
देश, अच्छा
लफंगा किसको बोला आपने?
वाले समझ जाएँगे।
खासा मानवता का देश।
अनुराग जी समझ गए मेरी बात को, मैं उनकी बात
प्रणाम गुरुजी, प्रणाम,
वो
को समझ गया।
प्रणाम, प्रणाम गुरुजी, प्रणाम।
देखो वो खड़े हो गए हैं, क्या क्या कर रहे हैं अनुराग जी।
आपने bjp को, bjp की पोल खोल दी, इसके लिए बधाई आपको।
अनुराग जी मेरी बात को समझ गए और अनुराग जी की बात को मैं समझ गया।
आपने bjp की पोल खोली, इसलिए बधाई आपको,
अब शहजाद बोले।
लेकिन शहजाद बोलेंगे, लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर आ गई है।
आपको बधाई bjp की, आपने पोल खोल दी।
हरियाणा में किरण चौधरी ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है, सिटिंग एमएलए ने इस्तीफा दे दिया है और bjp को ज्वाइन करेगी। हरियाणा कांग्रेस की बड़ी नेता है किरण चौधरी, वो बहुत बड़ी खबर है, कांग्रेस को यह बड़ा झटका है हरियाणा के अंदर। शहजाद पूनावाला, तो bjp ने विधानसभा चुनावों की तैयारी शुरू कर दी है।
हम लोग तो हमेशा तैयार रहते हैं जनता के बीच जाने के लिए, परंतु देखिए मुझे लगता है इस बार जनता ने तीसरी बार भी कटोरा थमा दिया है। गाने वाने की व्यवस्था कुछ लोग खुद से ही कर रहे हैं, अच्छी बात है, कटोरा और गाना एक साथ जाएगा तो अच्छी बात होगी। परंतु अब क्या कहा विवेक जी ने कि हम लोगों को अयोध्या में हराया।
दुनिया का अपमान कर रहे हैं, संगीत की दुनिया का अपमान कर रहे हैं।
ना जी ना, देखिए मुझे फैक्ट बोलने दीजिए अमीश जी, फिर से ये बीच में ये इंटरप्शन मास्टर बीच में
जो संगीत करते हैं उनको कटोरा थमाते हो क्या?
नहीं,
बोलने लगे
तो आपने,
इनका क्या है हरियाणा के
टेप रिकॉर्डर।
आपने, आप नहीं, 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 मनोज तिवारी
अंदर, हरियाणा में इनका क्या लेना देना है?
मैं बताता हूँ सारी चीजों
को क्या दिया?
ये,
पर,
कटोरा थमा दिया है क्या?
ये
मुझे अपना जवाब देने दीजिए,
नहीं, नहीं,
समाजवादी पार्टी का हरियाणा में तो
मैं
मनोज तिवारी कटोरा
फिलहाल कुछ नहीं है।
ना मुझे जवाब देने दीजिए,
थमाया है क्या? नहीं, नहीं, संगीत की दुनिया को कटोरा थमा देते हो।
किरण चौधरी तो आपकी पार्टी से भी नहीं है सर।
मुझे जवाब देने दीजिए।
मनोज तिवारी क्या कटोरा लेके आए हैं क्या?
अनुराग जी बार बार इस प्रकार की स्ट्रैटेजी दो साल से अपना रहे हैं,
मनोज तिवारी संगीत नहीं करते क्या?
मैं ब्रेक के
नहीं, संगीत का अपमान कर रहे हैं
जहां पर
लिए रुक रहा हूं,
आप।
हमारे
मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, मुझे माफ करिए। व्यूअर्स रुकेंगे एक अंतराल के लिए, लेकिन अंतराल के उस पार एक बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी के साथ हम वापसी कर रहे हैं। आप देख रहे हैं CNBC Awaaz, देश का number one business channel. Welcome back viewers, आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे Takkar का आज का एडिशन यानी ट्यूसडे एडिशन। बड़ी खबर है, किरण चौधरी कांग्रेस का दामन छोड़कर bjp को ज्वाइन कर सकती है। हरियाणा में कांग्रेस को यह बहुत बड़ा झटका है। शहजाद पूनावाला मेरे साथ हैं। शहजाद पूनावाला, क्या कहना आप चाहते हैं? हालांकि अभी वो ज्वाइन करेंगी, लेकिन कहां अन्याय हो रहा है और कहां न्याय हो रहा है?
देखिए सबसे बड़ा अन्याय तो तब होता है जब तीन साढ़े तीन रुपए डीजल पेट्रोल के बढ़ाए जाते हैं। अनुराग भदौरिया जो नींबू लेकर आते थे आज कुछ बोलने को तैयार नहीं है। जो महिला एक एक लाख रुपए मांग रही है उस पर अनुराग भदौरिया कुछ बोलने को तैयार नहीं है। अनुराग भदौरिया कहते हैं कि हम अयोध्या में हारे, उनको पता होना चाहिए फैजाबाद नाम की सीट है, अयोध्या में हम जीते हैं, बाकी की चार विधानसभा में हम हारे, परंतु पुरी में कौन जीता, तिरुपति बालाजी में कौन जीता, त्रिपुरा सुंदरी की त्रिपुरा में कौन जीता, कौन जीता उत्तराखंड में, देवभूमि में कौन जीता, हिमाचल में कौन जीता जहां पर देवभूमि कहा जाता है, यहाँ सारी जगहों पर हम जीते हैं। परंतु अनुराग भदौरिया जी मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूँ, पता है अहंकार सत्ता का क्या होता है? कांग्रेस ने आपके वोटों पर सीट तो बना ली, परंतु आपसे एलओपी का पूछा तक नहीं, अपने आप एलओपी घोषित कर दिया कि कांग्रेस का ही बनेगा।
जी जी
महाराष्ट्र में तो एलओपी पूछ कर बनाते हैं, आपसे तो पूछा तक नहीं, आप हरा कुर्ता पहनकर उनके हरे झंडे के लिए उठाते रहे परंतु कुछ मिला नहीं।
जी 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 ठीक है, आप जी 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 ओके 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 दस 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 सेकंड का रिप्लाई, then Tehseen Poonawalla.
देखिए, मैं तो मैं तो मैं तो भारतीय जनता पार्टी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूँगा, उत्तर प्रदेश में आपकी सरकार है, मध्य प्रदेश में भी है, उत्तराखंड में भी है, तो आप एक काम कीजिए, यहाँ तीस रुपए डीजल पेट्रोल कर दीजिए, कर दीजिए प्लीज।
वाह, महँगाई का विषय उठाओ आप, अपनी सरकारों में दाम बढ़ाओ आप, कर्नाटका के लोगों को उत्तर प्रदेश में फायदा मिलेगा, यही आपकी
आपकी सरकार, हम तो जनता की तरफ से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आपकी सरकार यहाँ तीस रुपए कर दीजिए, आप कर दीजिए आप। भाई आपकी केंद्र में भी है, राज्य में भी है, दोनों जगह आपकी सरकार है,
चलिए विषय
बौद्धिकता का स्तर है क्या?
केंद्र में भी आप, राज्य
विषय विषय विषय
कर्नाटका के लोगों को उत्तर प्रदेश से कैसे
में भी आप, हमारी
विषय विषय में आ जाते हैं,
फायदा मिलेगा?
जनता का, जनता का भला कर दीजिए, भला कर दीजिए आप जनता का,
लेकिन दाम कर्नाटक में बड़े हैं जहां कांग्रेस की सरकार है और
प्रभु प्रभु, इस
कुछ नहीं होगा आपसे,
तीस रुपए डीजल उत्तर
प्रकार के बौद्धिक स्तर के
नहीं करेंगे,
प्रदेश में कर दिया जाए।
डिबेट करने वाले
नहीं
लेकिन
आते हैं भाई, बताइए।
करेंगे।
लेकिन लेकिन ये कमाल का लॉजिक है।
केंद्र में भी आपकी है, राज्य में भी आपकी है, कब कर
लेकिन लेकिन लेकिन
दाम
दीजिए ना।
लेकिन एक बात, तहसीनपुरा वाला, तहसीनपुरा वाला, तहसीनपुरा वाला, Tehseen Poonawalla on screen, no one else.
बढ़ाओ कर्नाटक में और दाम घटाइए योगी जी उत्तर प्रदेश में, वाह।
Tehseen Poonawalla, जो बात आचार्य जी ने बोली उस बात को में फैक्ट्स हैं कि Wayanad में मुस्लिम वोटर्स की संख्या 40% है, क्रिश्चियन 20% है और कांग्रेस को वहां मुस्लिम लीग का समर्थन भी है, तो एक एडवांटेज है बड़ी।
नहीं, मुझे लगता है ये आंकड़े ठीक नहीं है। I think 51% Hindu voters है, 49% बाकी है, बट उससे क्या फ़र्क पड़ता है? और मुझे ये बात समझ में नहीं है, मैं आचार्य जी की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ कि आचार्य जी को कैसे पता चला कि 40 कि जितने भी मुसलमान वोट है वो कांग्रेस को गए। देखिए, evm में जो वोट होते हैं अमित जी, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, सीक्रेट वोट होता है। ये मुसलमान वोट कांग्रेस को गए, ये इलेक्शन कमीशन को नहीं पता, ये सिर्फ आचार्य जी और भाजपा के समर्थकों को कैसे पता? मुझे ये समझ में नहीं आता, बड़ी विनम्रता से मैं पूछता हूँ। ये, ये सारे सेफोलॉजिस्ट करते, ओपिनियन पोल वाले करते, आचार्य जी कर रहे, वोट तो आपका सीक्रेट होता, कौन कहता है कि मैंने वोट किसको दिया? ये यादव वोट यहाँ गए, दलित वोट यहाँ गए, ब्राह्मण वोट यहाँ गए, कैसे पता चल रहा है?
एक बार तो अनुराग भदौरिया हर डिबेट में कहते हैं हिंदुओं ने हरा दिया अयोध्या में, ये कहां से कहते हैं?
ओके, मैं, मैं एक सेकंड, एक सेकंड। ओके, ये भी पॉइंट, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है।
हिंदुओं ने अयोध्या में हरा दिया जबकि अयोध्या में हम जीते
ओके,
कौन?
हैं, ये कहां से अनुराग भदौरिया
मैं उसका जवाब
एक आचार्य जी से सवाल
कहते हैं?
देता हूं, मैं उसका जवाब देता हूं, मैं उसका जवाब देता
पूछा गया, आचार्य जी से सवाल पूछा गया, आचार्य जी जवाब दें।
देखिए तहसीन, तहसीन भाई, बहुत आप एक अजीब सा सवाल कर रहे हैं। ये तो पोलिंग के बूथ से पता चल जाता है, तो हालांकि मैं उस गंभीरता, उस गहराई में नहीं जाना चाहता।
हूं जी। नहीं सर
पोलिंग बूथ जहां होता है, मान लीजिएगा 1000 वोट हैं, 900 वोट एक तरफा पड़ा, वो तो रिकॉर्ड पे है, आप नेट से चेक कर सकते हैं इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे।
एग्जैक्टली।
पर मैं अभी इस, इस विषय पर नहीं जाना चाहता, जो मैंने कहना था कह दिया। मुझे सिर्फ दो बातें कहनी है। पहली बात amish devgan कि अयोध्या न कभी हारी है और न कभी हारेगी। किसी भी राजनीतिक दल का कोई यदि प्रत्याशी हारता है तो वो पार्टी का प्रत्याशी हारा है, और वो भी लोकसभा फैजाबाद में bjp का कैंडिडेट हारा है। किसी भी राजनीतिक दल के कैंडिडेट के हारने से अगर ये कहा जाए कि अयोध्या हार गए, माफ करना, अगर अयोध्या, अगर अयोध्या हार गए तो सनातन हार जाएगा, और सनातन कभी हार नहीं सकता है।
ओके, तहसीन, तहसीन जवाब। ओके, तहसीन, तहसीन,
ना अयोध्या हारी है ना अयोध्या हारेगी।
तहसीन पूनावाला।
जी नहीं, अयोध्या बिल्कुल मैं आचार्य जी से इत्तेफाक करता हूँ, अयोध्या ना हार सकती ना हारेगी, ये, ये सारी चीज़ें नहीं है। चुनाव है, कोई जीतता है कोई हारता है, ये, ये महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अब जो है आने वाले राज्यों के चुनाव में क्या होगा। और जहाँ तक मेरा अनुमान है, मैं जानता हूँ कि आपका ब्रेकिंग न्यूज़ है, किरण जी, अ, ने रिज़ाइन किया, लेकिन हरियाणा और महाराष्ट्र में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है।
ओके जी,
मैं आपके साथ रहूंगा अमीश जी, आप मुझे शुभकामना, आप मुझे बेस्ट विशेष देना। भाजपा हार रही है और एक के बाद एक।
नहीं हम तो सबको ही बेस्ट विशेस देते Be the best man win.
सूबे से भाजपा हारने वाली है।
Okay okay, बोलिए बोलिए।
Thank you, thank you, thank
शहजाद पूनावाला वो कह रहे हैं कि हरियाणा और महाराष्ट्र में भी जीतेंगी कांग्रेस।
वो अभी भी कह रहे हैं कि वही जीते हैं। निन्यानवे सीट तीसरी बार आने के बाद, मतलब कि सौ पार नहीं कर पा रहे तीसरी बार भी, उनके गठबंधन को उतनी सीटें नहीं मिली जितनी bjp को मिली है, फिर भी वो अपने आप को ही शुभकामनाएं दे रहे हैं। Supriya Shrinate yes we did it कर रही हैं। तो ये अभी भी अपने गफलत में रहे।
you. 101 सीटें।
कुछ लोग जीत में भी विनम्र होते हैं और कुछ लोग हार का घमंड मचाते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उत्तर प्रदेश को बोल रहे हैं कर्नाटका के पेट्रोल के दाम बढ़े तो उत्तर प्रदेश में
अरे भाई हम जीते हैं भाई, तो क्यों नहीं बोलेंगे जीते हैं? आप 400 पार की बात कर रहे थे, आप आलमत में रह गए, 240 पे अटक गए, जो 400 पर की
ओके
कम कर दो।
बात कर रहे थे,
ओके, शहजाद पूनावाला,
ये ऐसे भी
अब अब अब
शहजाद पूना
प्रकार के लोग इनके
रह गए, अब
पूनावाला,
विपक्ष
अब रह गए यहाँ
पूना,
में हैं।
240 में, जवाब नहीं है।
एक सेकंड, शहजाद पूनावाला, ओके, अनुराग भदौरिया।
और जनता ने आपको हरा दिया है, जनता तो हरा ही रही है आपको। देखिए सवाल है भारतीय जनता पार्टी से सीधा सा सवाल है, आप बताइए उत्तर प्रदेश के अंदर डीजल पेट्रोल कम कर दीजिए ना भैया, आपकी केंद्र में सरकार, राज्य में सरकार
नहीं पर
उत्तर प्रदेश और कर्नाटका में पेट्रोल डीजल का भाव बताइए।
है, आप राजस्थान में भी कर दीजिए, आप यहाँ मध्य प्रदेश में भी कम कर दीजिए, माने आप, आ, आप हम लोग के लिए कोई कम नहीं करना चाहेंगे, माने आप कंपटीशन लगा रहे हैं, आप कम कर दीजिए ना, यहाँ पे तीस पैंतीस रुपए में कर दीजिए आप डीजल पेट्रोल, हम तो आपसे यही रिक्वेस्ट कर रहे हैं,
नहीं, एक बार एक, उत्तर प्रदेश में पेट्रोल डीजल का भाव और कर्नाटका में बताइए। अनुराग जी बताइए एक बार, अनुराग जी एक बार बताइए उत्तर प्रदेश में पेट्रोल डीजल का भाव और कर्नाटका में।
चलिए सीज फायर, सीज फायर, लेकिन वो एक ऑन व्यूअर्स रिक्वेस्ट, वो लफंगे वाला गाना क्या था, दोबारा एक बार गुनगुना दीजिए।
लेकिन आपसे करना नहीं है क्योंकि आपको राजनीति करनी है, सिर्फ राजनीति करनी है।
नहीं अमीश बहुत मजा ले, नहीं नहीं अमीश, अनुराग भदौरिया,
नहीं नहीं प्लीज प्लीज, नहीं मजाक के नहीं, मेरे को व्यूअर की रिक्वेस्ट आई है,
पहले मैं गुनगुना देता हूं, नहीं पहले मैं गुनगुना देता हूं, नहीं नहीं पहले मैं गुनगुना देता हूं फिर आप गुनगुनाना, नहीं नहीं पहले मैं बोल
अनुराग जी से ये पूछिए कि 2027 में जो चुनाव होगा क्या उनका कांग्रेस के साथ गठबंधन रहेगा?
ये नहीं बोल पाएंगे उसके
देता हूं फिर आप।
ये बड़ा बड़ा सवाल है।
ऊपर, ये उस पर नहीं बोल पाएंगे। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपका भी और आचार्य जी आपका भी, पूनावाला अनुराग भदौरिया आपका भी शुक्रिया, तहसीन आपका भी शुक्रिया। तो फिलहाल टक्कर के एडिशन में इतना ही। आपका शहजाद और आचार्य जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मंच पे आने के लिए और CNBC Awaaz के दर्शकों के साथ बातचीत करने के लिए। तो फिलहाल टक्कर के आज के एडिशन में इतना ही। नमस्कार, गुड नाइट।